Hi welcome to Bollywood Chalte Chalte with Shashi Wadia. पिछले एपिसोड में हमने बात की कि किस तरह से कोलकाता बॉम्बे के आगे निकल गया। तो इस तरह बॉम्बे ने भी अच्छा प्लान बना लिया और हरीश चंद्र भाटवडेकर ने लंदन से अपना खुद का कैमरा इंपोर्ट किया। उन्होंने कहा, मैं इंग्लिश वालों की हेल्प क्यों लूँ? लेकिन कैमरा चलाए कौन? वेल वेल ट्रेन कैमरामैन कहाँ से मिलेगा? But he was so lucky. London से उसी दौरान लंदन से एक इंडियन कैमरामैन आया ट्रेनिंग लेके, जिसका नाम था श्री रघुनाथ राव जी परांजपे। फ़ौरन उनको उन्होंने अपॉइंट कर लिया। अब परांजपे साहब के नाम के साथ मैं आपको सीधा जंप करके 1981 में आ जाता हूँ। ये 70 80 में इनकी पोती सई परांजपे बहुत बड़ी दिग्दर्शिका थी, बहुत बड़ा नाम था उनका, दिग्गज थी। उन्होंने कई कई अच्छी अच्छी फ़िल्में दी, कथा, चश्मे बद्दूर, TV serials, Marathi drama. I am so lucky कि मैं एक ही बार उनको ज़िंदगी में एक ही बार मैं मिला हूँ। ग्रांट रोड में तेजपाल नाम का एक ऑडिटोरियम है। मैं उस दिन शाम को स्टेज पे खड़ा था और सई जी एज ए जज सामने सीट पे बैठी हुई थी और हम सामने कंपटीशन में खड़े थे। इप्टा का वन एक कंपटीशन था, ऑल ओवर इंडिया से कॉलेज के स्टूडेंट्स आए हुए थे। मैं गवर्नमेंट लॉ कॉलेज से गया था एक प्ले लेके जिसका नाम था चोर चोर पकड़ो पकड़ो। I am so lucky, Sai ji ने मेरे प्ले को बेस्ट राइटर, बेस्ट डायरेक्टर और बेस्ट प्ले का अवार्ड दिया, सर्टिफिकेट दिए, ट्रॉफी दी, शील्ड दी, वो सब हमें दत्त साहब के हाथों मिला। तो हमारी पूरी टीम उसके लिए, उनके लिए जितना हम शुक्र शुक्रिया करें कम है। We are so lucky. But हम उस कंपटीशन की बात अभी नहीं करेंगे, बाद में करेंगे। अभी हम वापस जंप करके 80 साल पहले 1901 में आ जाते हैं। हरीश जी और परांजपे साहब ने फ़िल्म की शूटिंग स्टार्ट की। उन्होंने उस फ़िल्म में रेसलिंग शो रखा, कुश्तीबाज का शो, उसको शूट किया तो थ्रिल तो आ गया ना। उसके साथ उन्होंने मैजिक शो भी उसके अंदर रखा तो उसमें भी थ्रिल मिला। तो इस तरह से नोवेल्टी आ गई और ये लोग दूसरों से अलग हो गए। तो अगेन कलकत्ता में हीरालाल सेन जी ने नाटक के जो थिएटर से ना, वहाँ जाकर उन्होंने अपना कैमरा रख दिया। तो सारे नाटक उन्होंने कैमरा रख के शूट कर लिए। तो वो मिसिंग फैक्टर हम बोल रहे थे ना, स्टोरी स्टोरी तो मिल गई, बट फ़िल्म मेकिंग का कोई मज़ा नहीं था उसमें, वो चीज़ उसमें नहीं आई थी। बट बात तो है ना, मतलब बॉम्बे से तो आगे निकल गए। दूसरी तरफ़ कलकत्ता में ही अमृतलाल जी सेन और कुसुमा कुमारी, उन्होंने मिलके दो एड फ़िल्म बनाई। पहली एड फ़िल्म का नाम था जम्बा कुसुम। आपके रोंगटे खड़े नहीं होंगे, लेकिन सर के बाल खड़े हो सकते। हेयर ऑयल का एड फ़िल्म था उन दिनों। उसके साथ उन्होंने एक टॉनिक का एड भी किया था, केस्टो टॉनिक। या नहीं नहीं, केस्टो मुखर्जी वाला टॉनिक नहीं, सॉरी मैं कमज़ोर हूँ मेमो मिमिक्री में। रियल टॉनिक का एड उन्होंने किया और फ़िल्म बनाई, एड फ़िल्म। तो उस तरह बॉम्बे की क्षितिज में एक सितारा उदय होने जा रहा था। मैं जब बात कर रहा हूँ तब वो सितारा सैंडर्स रोड के एक टेंट के अंदर अपनी मिसिस के साथ एक फ़िल्म देखने गया था। मिसिस का नाम सरस्वती जी। तो सरस्वती जी ने अपने कोटेशन में लिखा हुआ है कि वो जो फ़िल्म उन्होंने देखी उसका नाम था क्रिसमस 1910। फ़िल्म के बाद उनके हस्बैंड ने उनको कहा कि अगर ये लोग अपने भगवान पर इतनी बड़ी फ़िल्म बना सकते तो हम श्री राम जी या कृष्ण जी पे हम क्यों बना ना बनाएँ, मैं भी ऐसा कुछ करूं तो। तो वो बोली कि मैं चुप रही, बोले मुझे अच्छा नहीं लगा क्योंकि वो खुद फ़िल्म लाइन से थे ही नहीं। तीन साल के बाद, तीन साल के बाद उन्होंने फ़िल्म बनाई। फ़िल्म का नाम था Harishchandra Taramati, first film of India, proud of India. He was the pillar of our film industry, हमारी बुनियाद थे वो। खैर उस फ़िल्म की बातें या उनकी बातें हम बाद में करेंगे, आराम से करेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं कि Harishchandra first film, camera, first cameraman लाने वाले, फ़र्स्ट कैमरा लाने वाले भी हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र टू हरिश्चंद्र, क्या कनेक्शन भगवान लगा देते हैं, है ना।
हम कनेक्ट करते हैं अपनी बात फ़िल्म मेकिंग के रेस में तीसरे घोड़े के साथ, कोलकाता, बॉम्बे एंड तीसरा घोड़ा। <laughs> अभी तक उसका आता पता ही नहीं है, दूर दूर तक दिखाई नहीं देता। अरे अभी तो उसने इस रेस में दौड़ना है, तेजी से दौड़ना है, अपना नाम जोड़ना है। Not in film making race but also in Bollywood Chalte Chalte with Shashi Wadia. लेकिन वो घोड़ा है कौन, उसका नाम क्या है? <laughs> आ, मद्रास वड़कम साउथ।